ओह, ये सॉल्व हो गया वाकई। व्हाट्सअप यार, आज की वीडियो में हम बात करेंगे तुम लोग Rubik's Cube को सिर्फ चार मूव से कैसे सॉल्व कर सकते हो। यार ये चीज़ बहुत ट्रेंडिंग होती है Rubik's Cube के कि, कि हम दो दो moves में कैसे सॉल्व कर लें, चार में कैसे कर लें, छह moves में कैसे सॉल्व कर लें। तो आज हम कवर करेंगे चार moves और कुछ एल्गोरिथम्स, अगर वो तुम लोग cube पर लगाओगे तो ये cube पक्का सॉल्व हो जाएगा। लेकिन उससे पहले दो चीज़ों का जानना ज़रूरी है। आ, इसको हम बोलते हैं आर, क्योंकि ये राइट लेयर है तो राइट का आर, पहला आर, इसको आर बोलते हैं, इसको बोलते हैं you, up layer, क्योंकि ये टॉप पे है, अप लेयर का you, are और ये यू। अब देखो ये है चार मूव, सात एरो लगे हुए हैं, तुम लोग इसको फॉलो कर सकते हो। आर का एरो ऊपर को है, यू का एरो आगे को है, आर का एरो अब नीचे को है, यू का एरो उस तरफ है। तो ये चार moves हैं, इसको अगर तुम लोग बार बार लगाते रहोगे, बार बार लगाते रहोगे तो तुम लोगों का cube सॉल्व हो जाएगा। लाइक मैं सबसे पहले लगाता हूँ एक दफ़ा, दो दफ़ा, तीन दफ़ा, चार दफ़ा, पांच दफ़ा, छः दफ़ा, छः दफ़ा लगाया तो तुम लोगों का cube सॉल्व हो गया। अगला एक ऐसा मूव है जो तुम लोग अगर ये सीख लोगे तो वो मूव ऑटोमेटिकली आ जाएगा। अ, तुम लोग स्टिल अपने दोस्तों को इम्प्रेस कर सकते हो उस मूव से बहुत ज़्यादा, और वो है ये। अ, ये कुछ इस तरह, यू को आगे, आर को ऊपर, यू को पीछे, आर को नीचे। तो इसी को ही बार बार करते रहना, और ये बहुत फास्ट दिखता है यार। देखो अगर तुम लोग प्रैक्टिस कर लो तो इस पे तुम लोग कितने फास्ट हो सकते हो, तुम लोगों की सोच है। मतलब यार क्यूबिंग में कुछ चीज़ें ऐसी हैं। अच्छा एक चीज़ याद रखना, ये ट्रिक सॉल्व cube में होगी, अगर स्क्रैम्बल हुआ तब ये moves नहीं काम आते। अगर तुम लोग पूरा cube सॉल्व करना सीखना चाहते हो ना तो डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दी है, पिन कमेंट में लिंक दे दिया, जाकर Rubik's Cube सॉल्व करना सीखो सही मेथड से। ये moves का फायदा तब होगा जब तुम लोगों का cube सॉल्व होगा, और सॉल्व में तुम लोग अपने फ्रेंड्स को इंप्रेस कर सकते हो। अभी सिर्फ दो तरह के moves बताए, मजीद तीन तरह के moves अब बताऊंगा। अच्छा अगला जो मूव है वो है लेफ्ट से, बिल्कुल ईजी है, इसको हम बोलते हैं एल। तो ये ऊपर आ गया, एल को ऊपर, यू को आगे, एल को नीचे, यू को पीछे। तुम लोग ये बार बार लगा सकते हो, मैं थोड़ा आराम से लगा के दिखा देता हूँ। बार बार जितनी दफ़ा लगाओगे उतनी दफ़ा, छः दफ़ा, ऑब्वियसली छः छः दफ़ा, चार moves जितने भी होते हैं उनको छः छः दफ़ा लगाना पड़ता है। छः छः दफ़ा में वो वापस उस साइकिल में आ जाते हैं सॉल्विंग स्टेट में। अगले की तरफ चलते हैं। अगर अगले मूव की बात की जाए तो वो ये है, लेकिन उससे पहले तुम लोगों को जानना पड़ेगा इसको एफ बोलते हैं, यानी कि फ्रंट लेयर। तो आर को नीचे, एफ को इधर, आर को ऊपर, यू को इधर। तो अगर ये moves की तुम लोग प्रैक्टिस करते रहो, लाइक छह दफ़ा ही लगाना है, और एक वक्त आएगा कि अगर तुम लोग ऐसे प्रैक्टिस करते रहो तो ये इतना फास्ट हो जाएगा, तुम लोग खुद नहीं यार समझ पाओगे ये मैं कर कैसे रहा हूँ। लाइक मुझे नहीं समझ आती मेरे हाथ ये किस तरह काम कर रहे हैं, बस ऑटोमेटिकली चल जाता है। तुम लोग देख रहे हो ये मूव का ये फ़ायदा है।
लाइक ओए होए होए होए, ये मस्त, ये मस्त नहीं तो और क्या है। ओ छः सात दफ़ा हो गया। बट तुम लोग ऑब्वियसली प्रैक्टिस से इसको बहुत बेहतर कर सकते हो, मुझसे भी फास्ट कर सकते हो, ये कुछ भी नहीं है। अब मैं बताता हूँ ये काम कैसे करता है। कोई भी पर्टिकुलर moves, कुछ भी तुम लोग अगर मिसाल है कोई, मैं अभी अभी यहाँ पे चार नए moves को ये ईजाद कर देता हूँ। मिसाल है मैं are you are prime U कर रहा हूँ, ठीक है, are you are prime U. अब मैं ये करता रहूँ करता रहूं, एक वक्त आ जाएगा वो सॉल्व हो जाएगा। इसी तरह वो ट्रिक थी जो दो मूव से Rubik's Cube लोग सॉल्व करते हैं, तो वो cube ko aise पकड़ते हैं, एक दफ़ा ये मूव करते हैं, एक दफ़ा ये मूव करते हैं। अब ये करते रहोगे तो एक वक्त आएगा जहां से शुरू हुए हो वहां पे वापस आ जाओगे। ओ यार मैं दोबारा आगे निकल गया। और ये, ये काम करके लोग कहते हैं कि हमने भाई दो मूव में लोगों को Rubik's Cube solve करना सिखा दिया। बेसिकली वो तुम लोगों को पागल बना रहे हैं। ये सब कुछ सॉल्व के ऊपर होता है। अगर तुम लोगों को कुछ नया पता लगा तो वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब करना बनता है। और अगर असल में Rubik's Cube को सॉल्व करना सीखना है तो डिस्क्रिप्शन में लिंक है, उसको जाके सीखो। एक आखिरी मूव जाता जाता दे जाता हूँ, अगर तुम लोग इस पर प्रैक्टिस कर लो तो ये बहुत लाइक अच्छा लगने। यार क्यों इतने लॉकअप्स हैं मेरे cube में। ये है वो मूव, are को ऊपर, यू को आगे, आर को नीचे और एफ को एंटी क्लॉकवाइज, और इसको दोबारा छह दफ़ा करोगे तो जहां से शुरू होगा वहां पे ही आ जाएगा। बाय the way इसको मैंने नाम सिंपल मूव का दिया हुआ है, बट यार ये बहुत लाइक सेटिस्फाइंग सा लगता है अगर तुम लोग इस पर प्रैक्टिस बना लो। मैंने इस मूव पे पर्सनली कभी प्रैक्टिस नहीं की। हाँ, हमने are you are prime U prime में बहुत प्रैक्टिस की है, इसमें बहुत प्रैक्टिस की है जो तुम लोगों को पहले सिखाया, और भी बहुत से ट्रिगर्स हैं, कभी कहोगे तो सिखा देंगे। बाकी वीडियो अच्छा लगा तो लाइक और सब्सक्राइब।